हाँ जी दोस्तों, जैसा कि आपको पता है T twenty India versus Sri Lanka का मैच आज से फाइनली स्टार्ट होने वाला है शाम को सात बजे से। तो यहाँ पर कई सारे लोगों को, अभी तक कई सारे लोगों को पता ही नहीं है कि आखिर ये मैचेस कहाँ कहाँ पर होने वाला है और कैसे आप इसे फ्री में देख सकते हो, वो भी चीजें मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ दोस्त। अगर चैनल पर नए होंगे लाइक और सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि यहाँ पर अगर आप श्रीलंका और इंडिया का मैचेस देखना चाहते हो अपने फोन में या फिर टीवी पर, तो मैं आपको चीजें मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों के। तो यहां पर देखो, जो आपको मैं चीजें बताने वाला हूं उसके बारे में बहुत सारे लोगों को पता भी होगा, तो कुछ लोगों को नहीं पता भी है दोस्त, और पता होते हुए भी कई सारे लोग नहीं देख पाते हैं। तो मैं आपको तरीका बताने वाला हूं जिससे कि आपको फायदे भी होंगे और आप मैचेस भी देख पाओगे बिल्कुल आसान तरीके से, ओके ना। तो चलिए मैं आपको सबसे पहले तो यहाँ पर मैं आपको बता दूंगा, जैसे कि यहाँ पर डीडी स्पोर्ट्स वगैरह आपको पता होना चाहिए, जो पुराने चैनल्स वगैरह होते थे, डीडी स्पोर्ट्स वगैरह नाम का चैनल देखने को मिलता था, आप वहां पर देख सकते हो। ये मैचेस ज्यादातर चांस है कि डीडी स्पोर्ट्स चैनल पर देखने को मिलता है, क्योंकि जितने भी मैचेस वगैरह होते हैं डीडी स्पोर्ट्स चैनल पर देखने को मिलती है। आप एक बार वहां पर ट्राई करके देख सकते हो, जब शाम को मैच स्टार्ट होगा तो वहां पर आप डीडी स्पोर्ट्स मैच देख सकते हो। बट ये चीज मैं आपको बता दूं, ये जो आपको चैनल है बहुत कम ही जगह आप देखने को मिलता है, कहीं कहीं पर जो है डीडी स्पोर्ट्स चैनल देखने को मिलता है, नहीं तो ये चैनल अब तो भाई खत्म हो चुका है जैसे लगता है, ओके। जैसे डीडी नेशनल पहले धरता था, जो कि एंटीना यूज करके लोग यूज कर दे, मतलब सिनेमा वगैरह देखा करते थे, सेम उसी तरह का डीडी स्पोर्ट्स भी होता है। अगर जिसे पता है अच्छी बात है, जिसे नहीं पता है तो उसको तो यार बोलना ही नहीं है भाई। जो पुराने लोग हैं उसको तो हंड्रेड परसेंट पता होगा कि भाई डीडी नेशनल नाम का भी कोई चैनल होता था और डीडी स्पोर्ट्स नाम का भी चैनल होता था, जहां पर आपको स्पोर्ट्स जितने भी मैचेस वगैरह होते थे फ्री में दिखाए जाते थे, ओके, और अभी भी दिखाए जाते हैं, ओके। बट वहां चली गई वो सब चीजें अगर आपके पास है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो मैं आपको बता दूं ये मैचेस जो है आपको देखने को मिलने वाला है जियो टीवी पर भी दोस्त। जी हाँ, जियो टीवी आपको पता होगा सोनी स्पोर्ट्स नेटवर्क पर देखने को मिलने वाला है, बट सोनी स्पोर्ट्स नेटवर्क पर आपको पैसे देने की जरूरत पड़ेगी, सब्सक्रिप्शन लोगे तभी आप देख पाओगे। बट यहां पर जो आप साइड में आप लोग यहां पर देखना, तो यहां पर आपको जो है जियो टीवी पर भी जो है आपको मैचेस देखने को मिलने वाले हैं। बट मैं आपको बता दूं जियो टीवी पर भी आपको तभी देख पाओगे। देखो जियो टीवी जब आप ओपन करोगे ना तो वहां पर बहुत सारे चैनल देखने को मिलेंगे, जहां पर आपको सोनी स्पोर्ट्स नेटवर्क भी देखने को मिलेगा, सोनी लिव चैनल्स वगैरह भी देखने को मिलने वाला है, जहां पर मैचेस देखने को मिलने वाले हैं।
बाकी मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास या आपके दोस्त के पास जियो का सिम है तो आप बिल्कुल आसान तरीके से फ्री में देख पाओगे, क्योंकि अगर आप यहां पर कोई सा भी प्लान रिचार्ज करते हो, जी हां जैसे कि यहां पर देख सकते हो, आप यहां पर कोई सा भी रिचार्ज अगर प्लान करते हो तो जियो टीवी का सब्सक्रिप्शन यहां पर दिया जाता है। आप लोग यहां पर देख लो दोस्तों कि मान लो अगर आप 899 का रिचार्ज करते हो तो यहां पर देख सकते हो नब्बे दिनों तक आपको डाटा तो दिया ही जाता है, साथ में जियो टीवी, जियो सिनेमा और जियो क्लाउड का सब्सक्रिप्शन भी दिए जाते हैं दोस्तों के। नेक्स्ट यहां पर आते हैं, चलो आठ सौ निन्यानवे ना सही, आप ऊपर की तरफ आओगे तो यहां पर जो है थ्री फोर्टी नाइन का भी रिचार्ज देखने को मिल रहा है। ओके, जहां पर अगर आप थ्री फोर्टी नाइन का रिचार्ज करते हो तो अट्ठाईस दिन का आपको प्लान देखने को मिलेगा, डेली का दो जीबी देखने को मिलने वाला है और टोटल छप्पन जीबी मिलने वाला है। साथ ही साथ जियो टीवी का सब्सक्रिप्शन भी मिलेगा, जियो सिनेमा का भी और जियो क्लाउड का भी सब्सक्रिप्शन मिलने वाला है। तो देखो अगर आपके पास जियो सिम है तो आप रिचार्ज कर सकते हो, और अगर आपके पास जियो सिम नहीं है तो आप दोस्त का जो है आप ओटीपी वेरीफाई कर सकते हो अपने फोन में, बस लॉगिन करने के लिए। ओके, बस क्या करना, दोस्त से नंबर मांगना, ओटीपी वेरीफाई करना और आपके फोन में जो है जियो टीवी चलने लग जाएगा, क्योंकि आपके दोस्त ने, आपका कोई ना कोई तो जियो सिम यूज कर रहा होगा, कोई ना कोई दोस्त, तो जियो सिम का बस आपको ओटीपी वगैरह लेना है और आप जियो टीवी में लॉगिन करके आप देख, देख सकते हो। बट यहां पर होता क्या है ना, जियो टीवी के अंदर डाटा आपका बहुत ज्यादा लगता है दोस्त, आपको पता होना चाहिए। अगर आप जियो टीवी में अगर आधा एक घंटा भी देख लोगे ना तो भाई आराम से एक दो जीबी आराम से आपका खत्म हो जाता है। ओके, तो बस वीडियो में यही चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, जियो टीवी पर आप बिल्कुल आसान तरीके से देख सकते हो। जिसके पास वाईफाई है उसके तो पास कोई प्रॉब्लम ही नहीं होने वाला, जिसके पास वाईफाई नहीं है उसका डाटा आधा घंटा एक घंटा में पूरा खत्म हो जाएगा दोस्त, ये चीज मैं आपको बता दूं। ओके ना, तो फिलहाल वीडियो में यही था दोस्त, और कुछ नहीं। तो आप डीडी स्पोर्ट्स चैनल पर देखो या सोनी लिव पर देख सकते हो, बट वहां सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। फ्री में देखना है तो जियो टीवी पर देख लो, जो मैंने आपको तरीका बताया है दोस्तों की। बाकी thank you, take care, Radhe Radhe दोस्त।